Hello good morning, welcome to Abhishek coaching service YouTube channel. और आइए आज की इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं बिहार ITI कैसे करें, या फिर आपके स्टेट का भी ITI होगा जो कि गवर्नमेंट ITI हो यानी सरकारी ITI. तो वहाँ से ITI करने पे क्या होती है कि एक तो आपको सर्टिफिकेट ओरिजिनल मिलता है, कॉलेज का कोई लफड़ा नहीं रहता, और दूसरा कि इसमें पैसा आपको नहीं लगता, खर्चा नहीं होता है। यानी दो साल की ITI करने में प्राइवेट का जो फीस है वो है साठ हज़ार रुपये और दस से पंद्रह हज़ार रुपये आपको एक्स्ट्रा खर्चा होगा, तो कुल मिला के पचहत्तर से अस्सी हज़ार रुपये का खर्चा बैठता है। लेकिन आप सरकारी से ITI करते हैं तो आपको खर्चा बिल्कुल भी नहीं लगता, उल्टे सरकार की तरफ से आपको स्टाइपेंड मिलती है यानी कि छात्रवृत्ति मिलती है। तो आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में कि सरकारी से ITI करना है कैसे है, आपके स्टेट में या फिर बिहार ITI किस तरह से आपको करना है। तो सबसे पहले जान लीजिए कि ITI का जो इंटर मतलब इम्पोर्टेंस है वो क्या है, यानी कि ITI देखिए किस रूप में महत्वपूर्ण है अपने आप में। ITI बहुत महत्वपूर्ण है, यानी कि आज के ज़माने में आपको एक तरह का प्रशिक्षण मिल जाती है जिससे आप सरकारी और प्राइवेट जगह पे आप नौकरी कर सकते हैं और इसकी काफ़ी हाई डिमांड है। आप ITI करने के बाद आप विदेश में भी जाके नौकरी कर सकते हैं। लेकिन हमारा इस वीडियो का मकसद ये है कि आपको ITI करवा के आपको लोको पायलट बनने के बारे में बताया जाए। तो देखिए ITI बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स है, लेकिन एक सोचिए आप एक मतलब मिडिल क्लास या फिर लोअर मिडिल क्लास या फिर बिल्कुल लोअर क्लास के आदमी हैं, यानी आपकी फैमिली बैकग्राउंड उतनी अच्छी नहीं है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, आप ITI करके एक अच्छा जॉब पा सकते हैं जिससे आपका जीवन यापन अच्छे से कट जाए। तो देखिए इसके लिए देखिए बेस्ट TRADE और बेस्ट कॉलेज का होना बेहद ज़रूरी है। लेकिन देखिए बिहार पॉलिटेक्निक और बिहार ITI में पॉलिटेक्निक ऑल बिहार लेवल पे होती है, लेकिन बिहार ITI जो है वो आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होती है, यानी आपके जितनी रैंकिंग होती है आपको कॉलेज कहाँ मिलता है, आपका जो कॉलेज होगा वो आपके डिस्ट्रिक्ट का ही होगा, आप दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जा कर के एडमिशन नहीं ले सकते। लेकिन गर्ल्स ITI लड़कियों के लिए ये सुविधा होती है कि वो बिहार में कहीं भी एडमिशन ले जाए, कहाँ पे, मतलब महिला कॉलेज में, महिला ITI कॉलेज में, वहाँ पे। तो देखिए अब देखिए इसमें बेस्ट TRADE कौन सा होती है, आपको लोको पायलट बनना है तो लोको पायलट के लिए बेस्ट TRADE होती है इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रीशियन नंबर टू पे होती है फीटर, नंबर थ्री पे होती है इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक और इलेक्ट्रॉनिक रेडियो एंड टीवी, तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक बेस्ट होती है। चौथे नंबर पे आप रख सकते हैं डीजल मैकेनिक को। डीजल मैकेनिक जो है देखिए एक साल का कोर्स है और आप एक साल के कोर्स में आप लोको पायलट बनने के योग्य बन जाते हैं। इसके अलावा आर ए सी है, चार ही सबसे इंपॉर्टेंट है। टोटल सोलह ऐसा ITI का TRADE है, आपको जानना है तो हमारे नंबर पे कॉन्टैक्ट करिए। तो ये रहा। और बेस्ट TRADE आपको चुनना क्या है, आपको सबसे पहले डालना है इलेक्ट्रीशियन, दूसरा डालना है फीटर, तीसरा डालना है electrician, sorry electronics, diesel mechanic, इस तरह से।
अब देखिए एंट्रेंस टेस्ट के बारे में बात करते हैं कि अब देखिए, अब यहाँ पे पैसा तो नहीं लगता है तो लेकिन यहाँ पे जिसका मेरिट होगा उसी का होगा। लेकिन यूपी में क्या होता है कि आपको बस आपके क्लास टेंथ के मार्कशीट के आधार पे आपको एडमिशन मिल जाती है। बिहार में भी पहले आज से 20 साल 25 साल पहले ऐसा ही होता था, लेकिन अब जो है स्टूडेंट की संख्या काफ़ी ज़्यादा है तो इसके लिए एक एंट्रेंस टेस्ट की व्यवस्था की गई, यानी आपको प्रवेश परीक्षा देना पड़ेगा। प्रवेश परीक्षा में आपकी रैंकिंग आपके ज़िले के कॉलेज में टॉप में आती है तो आपको एडमिशन मिल जाएगी कॉलेज के अनुसार और आपको TRADE के अनुसार। सबसे पहले Electrician trade ही भरता है, फिल होता है। अब देखिए एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ेगा और एंट्रेंस टेस्ट कब देना, यानी कि इसका फॉर्म और वैकेंसी, चलो आगे हम इसकी चर्चा करेंगे। एग्जाम कैसे होती है, सिलेबस क्या है और पैटर्न क्या है, ये दोनों चीज़ को जानना जरूरी है। एग्जाम बस एक ही एग्जाम होगी और वो पेपर और पेन पे एग्जाम होगी, ऑनलाइन एग्जाम नहीं होगी। डेढ़ सौ क्वेश्चन होगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन होगा, आपको एक सौ बीस मिनट का समय मिलेगा। तो खैर टाइम तो खैर मैनेजिंग की बात है। सिलेबस इसका देखिए, मैथ्स है, रीजनिंग क्वेश्चन नहीं आता है, साइंस है, मैथ है, साइंस है, जीके है और करंट अफेयर्स भी बहुत कम ही आता है। रीजनिंग में से क्वेश्चन पूछ सकता है लेकिन एक आध दो क्वेश्चन आता है। मैथ है, साइंस है, जीके है और करंट है, ये चारों मिला के तो मिला के आपको क्वेश्चन पूछेगा कितना, डेढ़ सौ। एक्यूरेट हम नहीं बता पाएंगे अभी फिलहाल में क्योंकि ये बदलते रहती है। जैसे कि मैथ का क्वेश्चन इसमें से पचास, इसमें से चालीस क्वेश्चन आप पकड़ लिए मैथ का। साइंस का लगभग में आपको क्वेश्चन आएगा, लगभग में साठ से सत्तर क्वेश्चन आएगा, लगभग में साठ से सत्तर क्वेश्चन आएगा। और जीके और करंट अफेयर मिला के आपको ले लीजिए पचास क्वेश्चन, टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन आएगा इस तरह से। और साइंस में न्यूमेरिकल भी पूछ सकता है, मैथ भी थोड़ा टफ रहता है। और जीके, जीके मतलब क्या हुआ, history, geography, economics, political science, basic GK, game GK और कंप्यूटर, कंप्यूटर साइंस। ये रहा आठ विषय मिला के जीके बनता है। साइंस में देखिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी है और मैथ में तो आपको पता ही, मैथ का जनरल मैथ का जो सिलेबस होता है वही होता है इसका। अब देखिए जो स्टूडेंट ITI और पॉलिटेक्निक दोनों साथ में फॉर्म भरे हैं तो पॉलिटेक्निक में आपको तीन ही विषय पढ़ना, मैथ और फिजिक्स, केमिस्ट्री, तीन विषय में से नब्बे क्वेश्चन आ जाते हैं, तीस तीस क्वेश्चन सब में से आ जाते हैं। लेकिन ITI का जो सिलेबस है वो, वो जो है ना पॉलिटेक्निक से ज़्यादा है और आपको ITI का पास करना बहुत ही मुश्किल है और पॉलिटेक्निक पास करना बहुत आसान है, क्योंकि पॉलिटेक्निक ऑल बिहार लेवल पे होती है और ITI आपके जिला लेवल पे ही होगा। आपका रैंकिंग जिला में बनेगा तभी आपका एडमिशन होगा, अन्यथा आपको एडमिशन नहीं मिलेगी। ये रहा एग्जाम सिलेबस पैटर्न के बारे में जान लिए। एग्जाम कब होगा इसका, अभी इसका फॉर्म निकलने वाली है, दस से पंद्रह दिन आपको टाइम मिलेगा फॉर्म भरने के लिए। उसके बाद फिर इसका एग्जाम जो होगी ITI पॉलिटेक्निक एग्जाम आगे पीछे हो जाती है, एक सप्ताह आगे पीछे हो जाती है। तो इसका एग्जाम को संभावित रहता है जून से लेकर के जुलाई अगस्त तक इसकी एग्जाम हो जाएगी। अब देखिए इसकी तैयारी कैसे करना है, या तो आप किसी कोचिंग सेंटर में जाकर तैयारी कर लीजिए या घर बैठे कुछ खुद से क्वेश्चन बैंक और प्रैक्टिस सेट बना के कर सकते हैं, या फिर तैयारी के लिए आप लोग हमारा मास्टर नोट्स और स्मार्ट वीडियो कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं। स्मार्ट वीडियो कोचिंग एप्लीकेशन जो कि प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, वहाँ से आप कोर्स ज्वाइन कीजिए और मास्टर नोट्स का फुल सेट आपको मिलेगा हमारे यहाँ से, हम आपके घर पे भेजेंगे। इसका प्रोसेस के लिए आप मुझे कॉन्टैक्ट करेंगे इस नंबर पे।
ये रहा। और तैयारी के लिए बस आप मास्टर नोट्स पढ़ लीजिए और जितने सारे सिलेबस वगैरह सब आपको हम कंप्लीट करवा देंगे। आपको हम यहीं से ऑनलाइन एग्जाम वगैरह सबकी तैयारी करवा देंगे, आपको बता देंगे कैसे कैसे क्या करना है। आपको रैंकिंग अच्छी लानी होगी तभी आपका एडमिशन यहाँ पे मिल जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों को अगर लोको पायलट बनने के लिए ITI करना है बिल्कुल फ्री में तो बिहार ITI जरूर करें और आप दो से तीन महीने तैयारी करें, फिर आप iti में ITI में बिल्कुल फ्री एडमिशन ले लीजिए, आपको पैसा बिल्कुल भी खर्च नहीं होगा पढ़ाई के दौरान। Thank you so much. I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए और इस वीडियो में इस चैनल पर बने रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.